काफी सारी महलाओं के ये ुस सूपता होती है इसलिए बहुत ज़ादा ये कौाइरिज होती है बच्चे को लेकर होने वाला बच्चा बेवी-ल्युछ निदा से पता चलेगा हमारी बॉड़ी कौन कौन से वो संकेद देती हैं जिससे हम थोड़ी अपना उसुकता को कम कर सकें तो गाइस वीडियो को आप एक वार जरूर पूरा देखेगा और हम यह भी बताएगे कि अगर आप में यह लक्षर मैच करते हैं तो कितने कितने हद तक आपके चांस बेबी गर्ल और बेबी बॉय होने के हो सकते हैं तो गाइस अगर आप वीडियो को पूरा देखेंगे तभी तो आपको जानकरी मिल पाएगी तो वीडियो को एंड तक देखेगा और उससे पहले अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हो तो च लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद कोई भी गलत कदम ना उठाए और इस वीडियो को आप सीरियसली बिलकुल भी ना ले ठीक है तो सिर्फ अनुमाल लगा सकती है और कोई भी गलत कदम आपको नहीं उठाना है ठीक है क्योंकि मैं इसमें सच्चाई भी बताऊंगी कि कितने हद तक ये काम करेंगे तो आपको वीडियो को पूरा देखना है सबसे पहले जान देती हैं पहले लक्षर के बारे में दोस्तो ऐसा माना जाता है कि जिन महलाओं को क्रेविंग बहुत जादा होती है अब जब हमारी प्रेग्नेंसी कन्फरम होती है तो हमें बहुत ज चैन्जिस देखने को मिलती है उन मैसे चैन्जिस है क्रेविंग क्रेविंग अगर महलाओं को बहुत ज़्यादा होती है कही कुछ खाने का मन करता है तो कही कुछ खाने का मन करता है अफिर कच्चे राइस आपको बहुत ज़्यादा पसंद आ रहे हैं प्रेग्नेंसी में तो दोस्तो ये संकेट baby boy होने का इशारा होता है। माना जाता है कि baby boy होने के time पर हमें craving बहुत जढ़ ज़ादा होती है। बहुतا ही girl होने के time पर हमें इतनी ज़ादा craving नहीं होती। तो guys अब जाँ लेते हैं दूसरे symptom के बारे में, दूसरा जो symptom है वो यह हैं, माना जाता है कि अगर pregnancy के टाइम पर आपकी जो तवचा है वो एकदम से glow होने लगे glowing उसमें आने लगे चमकदार होने लगे आपका जो चहरा है उसमें भी आपको काफी जादा changes देखने को मिल सकती है तो लोगों का ऐसा मानना है कि अगर गर्वावस्ता के दौरान आपका ज जाता है या फिर बहुत ज़्यदा dark circle आ जाते हैं पिमपल भी काफी ज़्यदा pregnant ladies के आ जाते हैं जिन वहलाओं की skin तवचा काली होती है चहरे की और बहुत ज़्यदा पिमपल आते हैं दाग धबे चहरे पे आते हैं तो गाइस ऐसा माना जाता है कि ये baby boy होने का इशारा हो बहुता है बहीं अगर आपकी glowing कर रही है तो अचा बहुत ज़्यदा glow कर रही है आपकी जो तचा है जो skin है तो ये baby girl होने का संकीत है तो guys अब जान लेते हैं next symptom के वारी में guys next जो लक्षड है वो ये है लोग मानते हैं कि अगर गरवती महला को कम नीद आती है सुरवाती मह आपकी बॉड़ी में काफी सारे changes दिखते हैं लेकिन अगर आपको उन changes मैंसे need बहुत कम आती है आप रात रात में सो नहीं पाती है आपकी need बहुत जल्दी खुलती है तो दोस्तो ऐसे में भी काफी लोग बताते हैं कि ये लड़का होने का संकेत होता है जबकि लड़की ह काफी लोग होते हैं जो मानते हैं जो घर में दादी होती है वो अक्सर हमें इस लक्षड के बारे में बताती हैं कि अगर आपको need कम आती है तो ये लड़का होने का संकेत होता है नीद जादा आती है तो ये baby girl होने का इशारा होता है चलिए guys एक और लक्षड के बारे में जानेंगे जो काफी प्रचलेत है काफी लोग सही मानते हैं ऐसा माना जाता है कि जिन गरवती इस्तरियों को सुरुआती महीनों से ही बहुत ज़्यादा वोमेटिंग होती है बहुत ज़्यादा हद तक उल्टिया होती है पानी भी नहीं पचाया जा सकता उन से तो दोस्तों ये बेबी गर्ल होने का संकित होता है लड़कियों के टाइम पर उल्टी जादा होती है और लड़का होने के टाइम पर उल्टियों की प्रॉब्लम कम होती है होती है लेकिन जादा नहीं होती है तो ये बेबी बॉय होने का संकित होता है अगर जादा उल्टिया होती है तो ये baby girl होने का संकीत होता है तो guys ये ये ते कुछ लक्षर जो लोग काफी हद तक सही मानती है लेकिन guys मैं आपको वस यही सजिस्ट करूँगी यही आपको शला देना चाहूंगी कि आपको कभी भी इन लक्षरों को जानकर देखकर कभी भी आपको 100% sure नहीं होना चाहिए वो इसलिए क्योंकि इन लक्षरों का कोई भी scientifically proof नहीं होता है विज्ञान की माने तो इन लक्षरों का baby girl और baby boy से कोई भी लेना देना नहीं है इसलिए मैं कहती हूं कि आपको कभी भी इन लक्षरों को देखकर 100% sure और नहीं होना है तो आशा करती हैं दोस्तों आप लोग समझ गए होंगे अगर वीडियो की जानकारी थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब गाई चरूर कर लें चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में